अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम करता हूं आपको यूट्यूब के इस नए वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम uae pass के इस एप्लीकेशन में अकाउंट क्रिएट करने का तरीका सीखेंगे। इस एप्लीकेशन को आप प्ले स्टोर या एप्पल के स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। uae pass के इस एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद आपने यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है। इस स्टेप को कंटिन्यू करने के बाद आप अकाउंट क्रिएट के इस इंटरफेस में आ जाएंगे। uae pass का अकाउंट बनाने के लिए अकाउंट क्रिएट के इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। uae pass पर अकाउंट बनाने के लिए आपने इन तीन स्टेप को फॉलो करना है। सबसे पहले स्टेप में आपने अपने आईडी कार्ड को स्कैन करना है। दूसरे स्टेप में ईमेल और मोबाइल नंबर को वेरीफाई करना है। लास्ट स्टेप में अपने अकाउंट के लिए पासवर्ड क्रिएट करना है। अकाउंट क्रिएट करने के लिए इन टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। इस इंटरफेस में आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन नजर आएंगे। पहला ऑप्शन सिटीजन या रेजिडेंट का है। इस ऑप्शन में वो लोग अकाउंट बना सकते हैं जो यहाँ के सिटीजन हैं या जिनके पास एमिरेट्स की आईडी है। अब दूसरा ऑप्शन विजिटर का है। जिन लोगों के पास एमिरेट्स की आईडी नहीं है, सिर्फ पासपोर्ट पर अगर अकाउंट बनाना चाहते हैं तो वो इस पर क्लिक करेंगे। अकाउंट बनाने का तरीका दोनों पर सेम है। एक पर आप एमिरेट्स की आईडी स्कैन करेंगे, एक पर आपने पासपोर्ट स्कैन करना है। मैं एमिरेट्स की आईडी पर अकाउंट बनाना चाहता हूं तो इसलिए मैंने ये ऑप्शन चूज़ किया है। अब यहां से स्कैन पर क्लिक करके एमिरेट्स की आईडी स्कैन कर लें। कम्युनिटी गाइडलाइन की वजह से मैं आपको ये इंफॉर्मेशन शो नहीं करवा सकता। आईडी कार्ड स्कैन करने के बाद यहाँ पर अपना नेम इंटर कर लें। अब इसको प्रोसीड करेंगे। ये वेरिफिकेशन का इंटरफेस है। इसमें अपना मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी लिखकर कंटिन्यू करना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी कोड आएगा, वो यहाँ पर इंटर करें। मोबाइल नंबर के बाद सेम इसी तरह का कोड आपके ईमेल आईडी पर आएगा, वो भी यहाँ पर इंटर करें। मोबाइल नंबर और ईमेल वेरिफिकेशन के बाद आप लास्ट वाले इस स्टेप में आ जाएंगे। यहाँ पर आपने पासवर्ड क्रिएट करना है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं uae pass का हमने अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट कर लिया है। इसी तरह आप इस एप्लीकेशन पर अकाउंट क्रिएट करके इस्तेमाल कर सकते हैं।